CSS है website Development क्रिएट करने के लिए CSS ज़रूरी है, बिकॉज एक वेबसाइट शो करने के लिए CSS का लुक एंड फील चाहिए। इसके थ्रू से CSS यूज करके एक वेबसाइट दिखा सकते हैं, ठीक है। इसका बहुत ही ज़रूरी है। और ये CSS क्या है, इसको यूज करते हैं बहुत सारे जगह में, एक ही जगह में यूज करते हैं और बहुत सारे पेज में एक इफेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। ये लॉट्स ऑफ वर्क आपको ऑप्टिमाइज कर देता है इस CSS के थ्रू से। ओके, CSS सीखना ज़रूरी है, बट ये CSS डिपेंडेंसी है ऑन HTML। HTML के ऊपर ये डिपेंडेंसी है, नहीं तो वो CSS काम नहीं करेगा। क्यों? एक्चुअली अगर मैं और कुछ भी है, कुछ भी एक स्केलेटन है, स्केलेटन के ऊपर अगर कुछ ड्रेस पहना देते हैं तो क्या होगा, उसका थोड़ा सा अलग रूप में लगेगा। इसकी वजह से अगर HTML अगर एक वेबसाइट में दिखाओगे तो वहाँ पे कुछ नहीं देख सकते हैं। अगर CSS लिखना है तो लुक एंड फील एकदम पूरा चेंज हो जाएगा। ओके, CSS में बहुत सारे हैं, जैसे बैकग्राउंड कलर, टेक्स्ट कलर, वहाँ पे इमेज कैसे यूज होता है, बहुत सारे हैं, एनिमेशन वगैरह बहुत सारे ये CSS3 के अंदर ही आ गया है, ठीक है। CSS3 के अंदर ये, ये जो यूज होता है, जो एनिमेशन है टू डी, थ्री डी, बहुत सारे एनिमेशन है HTML5 के अंदर। CSS लिख लिख के आप यूज कर सकते हैं। अब एक वेबसाइट में, एक वेबसाइट में आप दिखा सकते हैं जी कैसे, अ, यूज होता है एक वेबसाइट में, सब कुछ CSS थ्रू से दिखा सकते हैं। ओके, तो ऐसे करके बहुत सारे चीज़ है, मैं आगे मैं दिखाऊंगा। अभी मैंने पहले दिखा दिया है कि HTML कैसे होता है, अभी मैं दिखाऊंगा कि CSS क्या है। उसके बाद मैं CSS का एक फ्रेमवर्क दिखाऊंगा, जैसे है Bootstrap है, Material है, तो मैं आगे मैं दिखाऊंगा, पार्ट बाय पार्ट में दिखाऊंगा। ओके, तो उसके बाद है दोस्तों JavaScript, jQuery, उसके बाद फुल्ली एक website design, पूरा प्रोजेक्ट एक मैं दिखाऊंगा। एकदम इजी, एकदम सिंपल है। बट एक चीज़ मैं बोल दे रहा हूँ, पहले ही बोला है, अभी मैं बोल दे रहा हूँ, अगर इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद आपका नोटिफिकेशन आपके पास मिल जाएगा, आप क्लिक करके देख सकते हैं लेटेस्ट वीडियो, ठीक है। ये है CSS का फंक्शनलिटी, CSS का लुक एंड फील, जैसे बॉर्डर, असाइड, बहुत सारी चीज़ है, बहुत सारी चीज़ है, वो मैं आगे दिखाऊंगा कैसे डिस्प्ले है, कैसे विजिबिलिटी है, डिस्प्ले नॉट, विजिबिलिटी हिडन, वो सब बहुत सारे फंक्शनलिटी है, बहुत सारी चीज़ है CSS में। CSS में इस स्क्रीन के ऊपर ही दिखा सकते हैं और HTML के ऊपर आप लिख लिख के दिखा सकते हैं। एक CSS फाइल होगा CSS का, अब अगर आप इनलाइन में भी लिख सकते हैं, CSS एक ही जगह में लिखेगा तो सब जगह में काम करेगा। ये बहुत सारे अच्छा चीज़ है। ओके, उसके बाद आप ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं CSS के थ्रू। ये बैकग्राउंड में इमेज कैसे इंपोर्ट करना होता है वो भी CSS के थ्रू आप दिखा सकते हैं। तो ऐसे मैं बोल रहा हूँ कि आप जल्दी अगर नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करिए एंड देखिए, लर्न कीजिए, प्रैक्टिस करिए, देखिए एकदम अच्छे तरीके से एक वेब डेवलपर बन जाओगे। मैं गारंटी देके मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। आप सीखिए, कुछ सिखाने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को। देखिए, ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए, क्रिएट कीजिए, प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करने के बाद आपका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं CSS कैसे लिखना होता है।